हर आर मादेफ सभी के लिए जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता है, अभी हम लोग हैं उत्तरखंद हरीद्वार में और यहां पर आप लोगों के लिए हरीद्वार और रिशी केस की बहुत ही फैमस फैमस चीजे आप लोगों को देःएं तो कि अभी सावन का महिना चला है और बहुत सारे सरद्दारू यहां पर आ रहे हैं तो दोस्तों आभी मैं पहुचा हूँ राम जूला के पास में जो की रिशी केस में है तो दोस्तों यहां पर आज की इस वीडियो में आप नहों के लिए राम जूला दिखाएंगे और पास ही में यहां पर आपके बगल में ही जान की जूला भी बना हुआ है उसको भी हम आप नहों के दिखाने वाले हैं और लच्मन जूला पर भी जाएंगे तो वहां के बारे में भी आप नहों को बताएंगे अगर इस जुलिय की इतास के बारे में बात करें तो दोस्तों इसकी ये सन 1906 में बना था और इसकी जो लंबाई है वो 450 मीटर की है इसकी जो फुल लंबाई है आपको देख सकते हूं इधर से लेकर के और इधर पीछे के दिखा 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 द 36-38 साल हो चुके हैं और अभी इस पुल का जो इस्तेमाल है वो सरफ पैदल आत्री और दुपईया भानों के लिए ही किया जाता है हलांकि दोस्तों अभी कावर आत्र चल रही है और यह जो रास्ता है वो इना कि उस पार से दूसरे पार को जोड़ता है जहां से आप नेल कर परवत की हो और भी कई जगह जा सकते हो दोस्तों मैं आप लोगों के लिए थोड़ा सिनेमेटिक से दिखा देता हूं यह देखिए आप लोग और यह जो जूला है वो रात में खूब सूरती का बहुत अच्छा लगता है और उधर देखिए वहां पर आ चान की सेतू चान की जूला इसको बोलते हैं और इधर के साइट में है लच्मर जूला जो यहां से नहीं दिखता है अब यह आपनों थोड़ा सा आगे जाओगे तो वहां से दिखेगा अब उसको बंद कर दिया गया है और अभी वहां पर और यहां पर दोस्तों आपर आस सूट करने में कापी सायता करता है और विकास क्या हाल है जैव होने के मज़े आ रहा है ना आड़ी द्वार में भूलकुल वाईरिसी केस में तो अलगी जट्वार यह देखिए इधर आप लोगों देख सकते हो काफी अच्छा यहां का नजारा है यहां से मैं दूसिये चान की जूला आप देख सकते हो यह देख आसपास का नजारा है वह देख सकते हो काफी खुप सूरत है और पहाड़ों में यहां पर बहुत खुप सूरती का नजारा आप देख सकते हो